Hello everyone, मैं हूँ Dr. Surabhi Solanki और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Dr. Surabhi की Pregnancy Tips Pregnancy Test Kit में जब वो दो लाइन्स दिखाई देती हैं तो कितना exciting होता है mothers, would-be mothers के लिए और couple के लिए, पूरी family के लिए की pregnancy है और baby होने वाला है और एक curiosity भी one में जग जाती है कि baby boy होगा कि baby girl होगी तो इसके लिए कुछ अगर आप foreign countries में हैं तो बिल्कुल generally ultrasound में पता चल जाता है कि boy है कि girl है और वो लोग बता भी देते हैं लेकिन आप में से कई लोग जानते ही होंगी कि इंडिया में ये चीज legal नहीं है और इंडिया में जो gender है वो बताया नहीं जाता है baby का क्योंकि आप जानते हैं unfortunately कई लोग baby girl अगर पता चलती है तो उसको early stages में abort करना प्रिफर करते हैं इसी reason से ये चीज जो है इंडिया में illegal हो गई है और इसको allow नहीं किया जाता है लेकिन कई ऐसे couples भी हैं जिनका इस type का कोई खराब intention नहीं होता है एक general curiosity भी होती है जानने कि कई लोग को baby girl भी चाहिए होती है तो ऐसा नहीं है कई reasons होते हैं जानने कि boy है कि girl है उसे इसाब से बच्चे की shopping करेंगे खरीदेंगे वो सब excitement होता है girl के कपड़े खरीदेंगे कि boy के कपड़े खरीदेंगे इस type का बहुत excitement होता है तो हर बार एक गलत intention नहीं होता है यह जानने में कि बेटा है कि बेटी है तो आज इस वीडियो पे हम बात करेंगे कि कौन से ऐसे science है जिससे कि generally लोग try करते हैं find out करने के लिए कि boy होगा कि girl होगी और ultrasound के कौन से हफते में generally पता चलता है कि boy है कि girl है क्या यह actually possible है कि नहीं है और जैसे कि आपने इस वीडियो के title में देखा होगा कि कई लोग search करते हैं कि placenta की position से क्या यह पता चल सकता है कि baby boy है कि baby girl है कई लोग यह determine करने की कोशिश करते है कि अगर placenta की position जो है वो anterior है या posterior है तो उससे क्या पता चल सकता है कि boy है कि girl है और कई लोगों का आपने से यह भी नहीं पता होगा कि placenta क्या होता है anterior placenta क्या होता है posterior placenta क्या होता है तो इन सब चीजों के बारे में डीटेल में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी पेड़ी के सबसे पहले हम जान लेते हैं कि प्लिसेंटा क्या होता है जब आप स्पर्म और एक का फर्टलाइजेशन होता है और एंब्रियो डेवलप होता है तो उसमें दो तरीके के सेल्स होते हैं एक टाइप के जो सेल्स होते हैं उनसे तो आपका बेबी डेवलप होता है और जो दूस इसरे टाइप के सेल्स होते हैं उनसे प्लसेंटा डेविलप होता है तो प्लसेंटा जो है वो उसका काम क्या होता है वो एक तरीक का ओरगन होता है जो आपकी बॉड़ी में डेविलप होता है आपके बेबी की ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए और आपके बेबी को वो सपोर जाता है और फिर आपके बेबी के अंदर जो waste products निकलते हैं उनको ये placenta जो है वापस आपकी blood stream में पहुचा देता है जिससे कि आपकी body से ये excrete out हो जाए तो placenta एक तरफ से umbilical cord के थूँ यानि कि जो गर्ब नाल होती है आप सभी जानते हैं उसके थूँ बेबी की नाभी के साथ attached होता है एक तरफ से और दूसरी तरफ से placenta जो है आपके uterus यानि बच्चेदानी के साथ attached होता है यानि की जुड़ावा होता है जब delivery होती है तो पहले आपका baby deliver होता है और baby के deliver हो जाने के बाद placenta भी आपका deliver होता है यानि की placenta detached हो जाता है आपकी uterus में से और फिर plac तो आपकी body से pregnancy over होने के बाद placenta भी चला जाता है आपकी body में से, तो ये placenta होता है, placenta जो है वो आपके uterus में कहीं भी attached हो सकता है, जाधा तर placenta जो है वो uterus के posterior portion में attached होता है, यानि की पीछे वाले हिस्से में, जो आपकी spine, जो आपकी back वाला हिस्सा होता है, उस तरफ ये uterus में attached होता है, और जाधा तर ये upper side of the uterus में attached होता है, कई बार placenta posterior portion में, यानि की पीछे की तरफ बच्चे दानी में attached होने की बजाए, anterior portion में, anterior मतलब होता है आगे, यानि की आगे की तरफ ये attached होता है, तो कुछ लोगों के मन में थोड़ा यसा doubt भी होता है, कि कहीं अगर anterior plac placenta है, तो बेबी की health को कोई नुकसान तो नहीं है, तो यासा कुछ भी नहीं होता है, बेबी की health को कोई नुकसान नहीं होता है, चाहे placenta आपका posteriorly attached हो, यानि की uterus के पीछे की तरफ attached हो, और या uterus के आगे की तरफ यानि की anterior placenta हो, आगे की तरफ attached हो, तो इन दोनों में आपका placenta attach हुआ है और आपकी बच्चेदानी का जो मुह है जिसको cervix कहा जाता है नीचे का portion जो होता है uterus का उसको नली की shape का होता है उसको cervix कहा जाता है तो वहाँ पे अगर वो उसको बच्चेदानी के मुह को थोड़ा cover कर रहा है आपका placenta नीचे की तरफ है वो risky जरूर ह होता है वो pregnancy थोड़ी risky होती है उसमें extra precaution लेने की जरूरत पड़ती है और कई बार अगर last trimester तक भी placenta नीचे की तरफ ही बना रहता है तो वहाँ पे फिर कई बार season section की जरूरत पड़ सकती है लेकिन generally क्या होता है कि शुरू आती दौर में pregnancy के अगर placenta नीचे है तो जैसे जैसे pregnancy grow करती है baby grow करता है uterus का size बड़ा होता जाता है तो placenta अपने आप उपर को move करता है तो अगर वो आपने आप उपर को चला जाता है तो फिर ये placenta previous condition को कहा जा में जानना चाते हैं तो link मैं आपको उपर provide करा दूँगी description में अभी दे दूँगी मैं आपको उस video का link आप उसको देख सकते हैं वो ये एक risky factor होता है otherwise अगर उपर की तरफे placenta आपका तो चिंता की कोई बात नहीं होता है चाहे placenta anterior हो चाहे placenta posterior हो तो अब हमने जान लिया क placenta क्या है उसकी position क्या रहती है uterus में और posterior placenta क्या होता है और anterior placenta क्या होता है अब कई जगे internet पे आपको ये मिल जाएगा कि अगर placenta anterior है तो लड़की होती है और placenta posterior है तो लड़का होता है अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये भी हम जान लेते हैं तो देखिए दिल को ब तो आप टॉस करके देख लीजे, head आएगा तो boy, tail आएगा तो girl यानि की कहने का मतलब है कि ये सिफ एक time pass के तोर पे बाट ठीक है, इसके पीछे कोई scientific आधार नहीं है, कोई researchers को support नहीं करती है, और नहीं ये कोई एक surety है कि जिससे आप कह सके कि अगर anterior placenta है तो लड़की ऐसा कुछ नहीं होता है, placenta की position की importance इतनी होती है कि placenta जो कुता है वो आपका upper portion में होगा, तो health अच्छी रहेगी baby की और mother की, low line placenta होगा या नीचे की तरफ होगा, तो थोड़ा delivery में problem आती है, जल्दी bleeding हो सकती है, उसमें थोड़ा health risk रहता है mother और बच्चे के लिए, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, otherwise anterior है कि posterior से कोई फरक नहीं पड़ता, हाँ इससे baby girl, baby boy कुछ खास फरक नहीं पड़ता है, तो अगर आपने कहीं से यह पड़ा रखा है, कि anterior होगा तो girl है, तो आप इसको एक time pass से ज़ादा कुछ मत मानी है, surety नहीं होती है, अगर placenta जो है, वो uterus के right side में attached है, तो baby boy होगा, left side में attached है, तो baby girl होगी, इसका भी कोई scientific आधार नहीं है, इन सब बातों में मत आईए, और अगर actual sex determination या gender determination की बात करें, जो कि इंडिया में नहीं हो सकता है, हाँ foreign countries में जरूर होता है, तो वो भी जो first trimester हो जदर मुश्किल होता है बताना ultrasound के द्वारा, और भी tests होते हैं जिनसे की gender determine किया जाता है, बच्चे का वो अलग टाइप की tests होते हैं, यहां पर मैं ultrasound की बात करीं particularly, तो ultrasound में पहले 12 weeks में बता पाना मुश्किल होता है, थोड़ा कि baby girl है कि baby boy है, generally second trimester में, यानि दूसरी तिम माही में अगर देखा जाता है कि लड़का है कि लड़की है, तो वो ज़्यादा surety के साथ कहा जाता है कि लड़का है कि लड़की है, और ultrasound में भी जो technicians होते हैं, वो बच्चे के legs के बीच में उनके जो genital parts होते हैं, उनको देख कर ही यह बताते हैं, determine करते हैं, कि boy है कि girl है, तो उसमें भी तरीका वही होता है देखने का, बस वो ultrasound image के थूँ देख के आपको बताते हैं, इसके लावा एक और जानकारी आपको दे देती हूँ, anterior placenta होता है तो कोई खास फरक की बात नहीं है, बेबी को proper nutrition oxygen मिलता ही है, लेकिन generally यह होता है कि आपको बेबी के movements थोड़ा देर से में भी feel होंगे, क्योंकि आगे की तरफ है, आपके पेट में आगे की तरफ placenta है, बेबी पीछे की तरफ है, तो थोड़ा सा वो cushion का effect देता है, जिससे कि आपको एकदम जितनी जल्दी posterior placenta में बेबी के movements feel होना start हो जाते हैं, उतना नहीं हुपाएगा, थोड़ा दे effects होते हैं, जिससे कि कोई खास परक नहीं पड़ता है, तो hopefully, देखें, मैं अपने वीडियो में वही बात करती हूँ, जो सही है, अब जो चीज, कई लोग ऐसे वीडियो बनाते हैं, pregnancy related, जिसमें कि ऐसी बात करें, जो कि आप चाहते हैं सुनना, लेकिन मुझे वो नहीं बो center है, तो girl ही होगी, और posterior है, तो boy ही होगा, ऐसा नहीं होता है, तो मैं ऐसी कोई जूटी बात नहीं करती हूँ, जो सचाई है, वो ही आपको बता रही हूँ, तो time pass के लिए ठीक है, लेकिन इससे आप बिल्कुर ऐसे sure नहीं हो सकते, कि हाँ भी girl ही है, या boy ही है, तो hopefully, आज के वीडियो आपको कुछ अच्छा लगा होगा, काम का लगा होगा, अगर पसंद आया है, तो वीडियो को like कीजिए, और मेरे चैनल को subscribe कीजिए, subscribe आप करते हैं, तो बहुत encouragement मिलता है, एक और तरीका है, जिससे कि आप चैनल को support कर सकते हैं, वो है चैनल के member बनके, आपने नीचे blue join button देखा होगा, उसको press करके gold membership आप ले सकते हैं, उसके charges जादा नहीं है, खाली 59 रुपीज पर मन्त का उसका charge होता है, इस तरीके से आप खाली मेरे चैनल को support कर सकते हैं, encouragement दे सकते हैं, तो अगर आप चाहे तो gold membership ले सकते हैं, मैं आप से मिलूँगी अपने अग